ओम नमः पार्वती पतये Har har mahadev. तो भैया जी ये बात कुछ यहाँ पे जमी नहीं। और भैया जी कैसे हैं? आमा भैया, हमारा नाम अविनाश जायसवाल और हम रहने वाले हैं झारखंड के। तो भैया Sawan का महीना स्टार्ट हो चुका है। तो पिछले वीक हम गए थे मतलब बाबा जी से मिलने के लिए, बाबा जी को जल चढ़ाने के लिए पंपापुर पर्वत। पंपापुर पर्वत कहाँ है मैं बताता हूँ। तो भैया आपको अगर नहीं पता पंपापुर पर्वत कहाँ है तो मैं बता देता हूँ। पंपापुर पर्वत है झारखंड में। झारखंड से आप गुमला आओगे, गुमला से 25 किलोमीटर अंदर आओगे तो Palkot नाम एक ब्यूटीफुल गाँव मिलेगा जो कि राजाओं के द्वारा रन किया जाता था पहले। जी हाँ, एक खास बात और है कि यहीं पे बाली सुग्रीव प्राचीन काल में रामायण में वर्णित, आपको पता होगा बाली सुग्रीव के बारे में आप जानते होंगे। तो जो उसमें बाली था वो सुग्रीव से डरकर, ठीक है, वो डरकर इसी गुफा में, पंपापुर के गुफाओं में नीचे में एक है गुफा, कभी मौका मिला तो दिखाएंगे वो भी हम आपको। तो वहीं पे जाके छिपे थे। तो ये जो है हमारा गांव वो रामायण में भी जुड़ा हुआ है। तो भैया आपको तो पता है महाकाल के हम कितने बड़े भक्त हैं। तो जैसे ही भगवान की बात आती है तो निकल पड़ते हैं घर से, चाहे वो रात्रि के 10 बज रहे हों या 11। और मामला जब Trekking का हो तो भैया हम पीछे नहीं रहते, आपने वीडियोज़ में तो देखा होगा। हाँ तो भैया फिर क्या था, कॉल आया बिट्टू ललित विशाल का और हमने भी बैग पैक किया, टेंट पकड़ा, टेंट बैग में डाला, स्लीपिंग बैग को you hang किया और निकल पड़े 10:30 बजे रात में।
अभी बजे हैं रात के 10:51 और हम निकल पड़े हैं खूबसूरत सफ़र में, वादियों में। देख रहे हो आप कुहासा कितना खतरनाक है। और यहाँ बिट्टू है, विशाल है, ललित है। तो भाई हम लोग जा रहे हैं बाबा आश्रम पहाड़। तो Sawan का कल फर्स्ट सोमवारी है, तो हम लोग जा रहे हैं कल बाबा जी को थोड़ा जल चढ़ाएंगे। और अगले सप्ताह हम लोग निकलने वाले हैं बाबा धाम के लिए। तो क्या विशाल, पूरा व्यवस्था टाइट रहेगा ना?
एकदम फुल व्यवस्था है, कहानी है एकदम।
तो अभी आज का प्रोग्राम ये है कि ऊपर जाके करना है camping, ठीक है। तो अभी जाते हैं ऊपर और उसके बाद विधि व्यवस्था अपना सेट करेंगे।
तो भैया जी एक चीज़ बताता हूँ, ये जंगल है, ये थोड़ा सा खूंखार जंगल है क्योंकि यहाँ पे भालू, हाथी और तरह तरह के कुछ जानवर, लकड़बग्घे वगैरह, सांप बिच्छू तो वो तो हर जगह मिले जाते हैं आपको, कम नहीं है मेरे भाई। तो रात में थोड़ी सी तो फटती है हमारी ऊपर जाने में, लेकिन जब बाबा के पास जा रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं है। बाकी हाथ में टॉर्च थी और आप ये देखो कैसे हम बढ़ रहे थे आगे। तो भैया अभी हमने बात की सांप की, बिच्छू की, तो भैया लो दर्शन भी कर लेते हैं।
बस तो रात में थक गए थे थोड़ा, और अपना जुगाड़ हम लेके चलते हैं, आपको पता ही होगा टेंट। तो हमने लगाया टेंट एकदम खूबसूरत सी जगह में, ताकि सुबह में उठते के साथ व्यू औसम सा मिले, और बस गहरी नींद में सो गए हैं।
तो रात में आ गए थे पर्वत के ऊपर और लगा लिया था अपना तंबू और सो रहे थे। अभी सुबह के 6 बज रहे हैं और बाहर का नज़ारा एकदम अलग सा हो रखा है। काफ़ी बाबा के भक्त पहुँचे हुए हैं और हमारा ऐसा सीन है कि अभी सीन ही अलग है बाहर का। ये बाहर का व्यू देखो आप बस।
हाँ तो भैया ये नज़ारा जो आप देख रहे हो ये है पंपापुर पर्वत का, जो कि मेरा फेवरेट स्पॉट है। यहाँ से अभी फॉग है, that's why दिख नहीं रहा, बाकी लोकेशन A1 है बॉस। और ये चट्टाने यहाँ पे रात में सभी लोग सोए हुए थे, एकदम मैं तो गहरी नींद में सोया हूँ। क्या वेदर था बॉस। और देखो आप, हमने camping कहाँ की थी, आगे में मंदिर है, ये है मेन रास्ता आने का एंड लोकेशन यार इपिक लेवल की, मतलब camping के अलग ही वजह है मेरे भाई। हाँ तो अब बात आती है कि बिना नहाए तो हम जल समर्पण करेंगे नहीं, तो बस पानी की खोज में निकल पड़े। हम जंगलों के बीच से होके जा रहे थे, तो एक हमें एक बंदा मिला, वो थोड़ा घुमा हुआ, एक्सप्लोर किया हुआ उसका, तो वो मिला एंड उसने ले गया। एक छोटी सी नहर होती है पहाड़ों में जो पानी एक साइड से उतरती है वहाँ पे, एंड वहाँ पे एक छोटा सा चट्टान था जो थोड़ा सा गंदा था, मगर उसने खुद, thank you भाई, तो उसने खुद साफ़ किया एंड वहाँ पे एक कुंड बनाया भाई, मतलब वहाँ नहाने के मज़े से आ गए।
बात है मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम।
तो भैया यही है वो कुंड जिसे हमने साफ़ किया, और पानी देखो क्या फ्रेश है, और मतलब ठंडा सा पानी शरीर में नहाने के टाइम जब आया तो भाई आनंद ही अलग था। और भाई मैं सच बता रहा हूँ, नेचर में नहाने का मज़ा ही अलग है, मतलब इसका कोई तोड़ ही नहीं है। बात ये सच कही है किसी ने कि भाई नेचर है, नेचर से हम हैं, हमसे नेचर है। तो भैया वादियों के मज़े ले लिए, नहा भी लिया, अब टाइम था क्या पूजा करने का। तो बस कदम जाके वहीं रुके मंदिर के सामने, और मंदिर के सामने जो भीड़ था वो देखकर मतलब मेरे को खुद बिलीव नहीं हो रहा था, क्योंकि हर साल जाता हूँ मैं और इतना ज़्यादा भीड़ कभी नहीं हुआ था। तो भाई कि मैं हाँ हमारा Palkot, और आप अगर वीडियो को शेयर करते हैं तो और लोगों को पता चलेगा और लोग भी आएंगे।
चरण में राम सिया जब मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भैया बाबा के रंग में आना है तो सबसे पहले आपको माथे पे चंदन लगाना पड़ेगा और फिर प्रसाद पाना पड़ेगा। तो भाई चंदन लगने के बाद जो प्रसाद मिले उसे हमने वादियों में बैठ के जो खाया और जो स्वाद था।
सिया राम राम है, मन मंदिर के दर्पण में सिया राम राम है। तू ही सिया का राम, राधा का तू ही श्याम, जन्मों जन्म का ही ये साथ है। मीरा का तू भजन भज।
ओम नमः पार्वती पतये।
हरि पवन तुलसी में भी लिखी ये बात है।
तो ये जो मंदिर है ये बाबा जी जिन्होंने Palkot में पंपापुर पर्वत के ऊपर यज्ञशाला की स्थापना की, उनका समाधि स्थल है। तो बाबा जी ने ही, इन्होंने ही ये पंपापुर पर्वत के ऊपर में ये सारे चीज़ों की स्थापना की थी 1992-1993 में।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम।
ये है यज्ञशाला जहाँ पे हर वर्ष यज्ञ का आयोजन किया जाता है। लाखों में यहाँ पे लोग आते हैं इस यज्ञ को देखने के लिए और अपनी मनोकामना को पूरा होते मांगने के लिए भगवान से। तो ये है वो यज्ञशाला और इसका भी काम कुछ दिन में चलेगा और इसे और भी ज़्यादा सुंदर बना दिया जाएगा क्योंकि यात्री यहाँ पे बहुत ज़्यादा आने लगे हैं। और बाकी जय बाबा की, अभी मिलते हैं आगे।
जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम।
आपने बस ऊपर की वादियाँ देखी है, रात में चढ़ के जब हम आते हैं ना बॉस, वहाँ से जो दिन में व्यू मिलता है वो इपिक लेवल का। तो भैया दृश्य यहाँ ख़त्म नहीं होता है, दृश्य यहाँ से शुरू होता है। तो ये रहा कुछ ऐसा नज़ारा है हमारे Palkot गांव का। अभी नीचे उतर रहे हैं, रात में इधर ही से चढ़े थे। देख सकते हैं आप कितना डेंजर रोड है ये रात के लिए, और बारिश के टाइम पे थोड़ा स्लिप भी करता है। तो अभी नीचे उतरते हैं, तो अपना पूजा पाठ सब हो गया है।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
तो आप ये जो गुफा देख रहे हो ये है गोल्डता का गुफा, जो कि देखने में बहुत आकर्षक लगता है। और यहाँ पे एक खास चीज़ है, यहाँ पे एक कुंड है, आप देख सकते हो बाबा जलकुंड। यहाँ पे भगवान जी विराजे हुए हैं। ये बाबा जलकुंड, यहाँ से आप कितना भी पानी निकालो ये ख़त्म नहीं होता, पानी एकदम नज़दीक में है। और यहाँ पे नीचे में आपको शिव जी की प्रतिमा भी मिलेगी। तो स्टार्टिंग पॉइंट है ये। तो राम राम, कैसा लगा ये वीडियो और पंपापुर पर्वत और जो मैंने बताया, जो डिटेल दी, कैसा लगा? एवन था ना, मतलब मज़ा आया ना वीडियो में? सच बताना भाई, मतलब रिव्यू आपका मैटर करता है मेरे लिए। तो भैया जी यहाँ पे ये वीडियो को करते हैं समाप्त, मिलेंगे अब अगले हफ्ते बाबा धाम की यात्रा में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारत, हर महादेव, हर महादेव, महादेव।